एक दारू बंद करने के वजह से आज ये सीमा हो गई कि सौ घरों में से अस्सी घर में आज दारू, गांजा, चरस, अफीम, यहाँ तक हीरोइन, अब तो हथियार का भी बेकरी धड़ल्ले से हो रहा है।
हम्म। यहाँ से आप चुनाव लड़ रहे हैं, चुनाव जीत जाते हैं तो इस क्षेत्र के लिए क्या क्या कीजिएगा?
आज पाँच लाख रुपया लगा कर election लड़ते हैं तो कल पच्चीस लाख वसूली आप करोगे, अगर दो करोड़ लगाते हो तो आप दस करोड़ करोगे।
हम्म।
कि भ्रष्टाचार से कमाया हुआ दौलत से अगर उनकी पालन पोषण अगर हुई है तो भ्रष्टाचार करेंगे।
हम्म।
हम एक गरीब घर किसान के बेटे हैं,
अच्छा, बिहार में जो है ज़्यादातर आरजेडी और बीजेपी चलता है, आप उस पार्टी से आ रहे हैं जिस पार्टी को इस क्षेत्र में कोई नहीं जानता। वोट बैंक है, इसको कैसे तोड़िए?
करेगी ना हम झुकेंगे ना डिगेंगे, लड़ेंगे।
आगे चल के कहीं आप झुक जाइए, किसी से गठबंधन कर लीजिए।
क्या है,
अच्छा, नौतन बैरिया विधानसभा के जितने भी लोग हैं आप पे विश्वास क्यों करें, क्यों आपको वोट दें, किस लिए दें?
मैं आपको बता दूं कि महीने का मैं पचास हज़ार एक लाख कमा रहा हूं अपने घर में, तो आप बताइए कि मैं क्यों आपके बीच आ रहा हूँ। कहीं ना कहीं यहाँ के क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों की बेरुखी और सौतेला व्यवहार को देखते हुए मैं क्षेत्र में आना चाहता
नमस्कार, स्वागत है आप सभी को नेशनल Public News में। अभी मैं मौजूद हूं पश्चिमी चंपारण के बैरिया प्रखंड के पखना डुमरिया में और मेरे साथ जी है संजय कुशवाहा जी, जो इस विधानसभा से चुनाव लड़ने वाले हैं। जरा सोचिए कि इस विधानसभा से बहुत सारे लोग जो है चुनाव लड़ रहे हैं और जीत एक ही आदमी रहा है, तो इस क्षेत्र में भी एक खुद पड़े हैं। अब इनसे जानते हैं कि इनका मकसद क्या है इस विधानसभा से चुनाव लड़ने का, इनका क्या-क्या मुद्दा है, किस उद्देश्य से ये चुनाव लड़ रहे हैं। सबसे पहले स्वागत है आपका।
हूँ। आपका भी नमस्कार।
एक बात बताइए, आप इस क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं, क्या-क्या मुद्दा लेकर आए हैं इस क्षेत्र में?
देखिए, हमारा मुद्दा स्थानीय मुद्दा है जो अब तक पिछले तीस वर्षों में इस क्षेत्र के जितने भी जनप्रतिनिधि रहे हुए हैं
हम्म।
उन सबों ने क्या काम किया क्या नहीं किया, इसका आकलन करते हुए हमने विचार किया। और सबसे पहले हम आपको एक बात और बताएं कि हमारी जो पार्टी है, अब तक तो हम इंडिविजुअल आना चाह रहे थे, लेकिन हमारी सर्वलोक हिताय समाज पार्टी एसएसपी, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष सत्यनारायण मौर्य जी हैं और हमारे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष दिनेश कुमार मौर्य जी, उनके दिशा निर्देश के अनुसार हम इस अपने नौतन विधानसभा से 2025 में भावी प्रत्याशी संजय प्रसाद उर्फ संजय सिंह कुशवाहा चुनाव लड़ने के लिए हम जो है कि आए हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। अच्छा, एक बात है, क्या मतलब मुद्दा है इस क्षेत्र में आपका, किस मुद्दा को लेकर आप आ रहे हैं चुनाव में?
हम क्षेत्र का सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि यहाँ पर जो है कि बेरोजगारी का इतना आलम है और भ्रष्टाचार का चरम सीमा भरा हुआ है कि ब्लॉक स्तर से लेकर जिला स्तर तक। और दूसरी बात है कि जो है कि आप हमारे गंडकीय क्षेत्र इलाका जो पड़ता है नौतन बैरिया का समय लीजिए कि 40 परसेंट से ज़्यादा जो है क्षेत्रफल ये गंडकीय क्षेत्र से सटा हुआ है।
हम्म। हम्म।
60 परसेंट तो चलिए शहरे से इलाका से जुड़ा हुआ है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पर हर वर्ष बांध के कटाव से गंडक के वजह से जो है कि लाख मतलब हज़ारों हेक्टेयर ज़मीन गंदी गंडक में प्रभावित हो जाती है, लोगों का फसल बर्बाद हो जाता है, उसको मुआवजा नहीं मिल पाती है।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरा बात है कि रोज़गार का व्यवस्था यहाँ नहीं है और कानून व्यवस्था के बारे में आपसे बेहतर कौन जान सकता है।
हम्म।
जो भी मीडिया बंधु यहाँ पे है, सबको मालूम है कि पिछले नौ वर्षों से यहाँ सरकार के गाइडलाइन के अनुसार जो है कि दारू बंद है।
हम्म। हम्म।
एक दारू बंद करने के वजह से आज ये सीमा हो गई कि सौ घरों में से अस्सी घर में आज दारू, गांजा, चरस, अफीम, यहाँ तक हीरोइन, अब तो हथियार का भी बेकरी धड़ल्ले से हो रहा है।
हम्म। हम्म।
और मुझे जहाँ तक सूचना मिली, हम हमने देखा कि अब तक हमारे शहर में, बेतिया शहर है, वहाँ लोग जाते हैं मार्केटिंग करने के लिए।
हम्म। हम्म।
प्रशासन का रवैया देखकर हमको बहुत जो है कि अचंभव हुए कि लोग अपना सामग्री खरीदने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर चालान काटा जाता है।
हम्म।
विभिन्न जो है कि प्रखंड में, चाहे नौतन हुआ, बैरिया हुआ या जो भी गंडक मतलब बाज़ार का क्षेत्र है, वहाँ पर गाड़ी रोक के लोग जो है कि वहाँ अवैध वसूली का काम करिए, चाहे जो है कि काटने का काम करिए, वो लोग चालान काट रहे हैं।
हम्म।
लेकिन रात के अंधेरे में धड़ल्ले से अनेकों बाइक, अनेक गाड़ियाँ रात भर राउंडिंग होती है, उसके ऊपर प्रशासन का कोई निगरानी नहीं है।
हम्म। अच्छा, आप इस क्षेत्र में रहते नहीं हैं अभी के दौर में, आप रहते हैं लखनऊ में। यहाँ के बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे अगर हम इनको वोट देते हैं, ये जीत जाते हैं तो ये फिर ये नौतन बैरिया विधानसभा छोड़ के जाकर लखनऊ में रहने लगेंगे।
नहीं नहीं, ऐसा बात नहीं है। मैं कोई पैरासूट से नहीं आया हूँ, आपने सबने देखा। अगर आप बैकग्राउंड में दिखाना चाहेंगे तो हमारे आगे की तरफ देखिए, अभी धूप की वजह से हम लोग पीछे बैठे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
हमारे घर का स्थिति कोई भूला थोड़ी ना है, झोपड़ी का घर है, सामने मंदिर आपने देखा हुआ है, गंडकी क्षेत्र इलाके से हम जुड़े हुए हैं।
हम्म। हम्म।
आप बताइए कि हम अपना परिवार, अपने माँ बाप, अपने सगा संबंधी और इस पूरे जो कि क्षेत्र के लोगों को छोड़ के हम अपने स्वार्थ के लिए थोड़ी ना लखनऊ में बैठे हुए हैं।
हम्म।
लखनऊ में तो हमें अपने रोजगार के लिए मजबूरी में बैठना पड़ा।
हम्म।
अगर इस क्षेत्र की जनता हमको अपना आशीर्वाद देती है तो कल हम तो तब भी हम यहाँ रहेंगे और आज तो रह ही रहे हैं ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब रही बात कि दो वक्त की रोटी कमाने के लिए हमारे जैसे अनेक लोग अदर स्टेट में जा रहे हैं, इसका ये मानसिकता तो नहीं कि वो वहाँ से आके चुनाव नहीं लड़ सकते हैं।
हम्म।
यहाँ की पब्लिक की जिम्मेवारी हमको मिलेगी, जब जनता हमको आशीर्वाद देगी तो हम दिन रात यहीं मिलेंगे।
अच्छा, अगर यहाँ से आप चुनाव लड़ रहे हैं, चुनाव जीत जाते हैं तो इस क्षेत्र के लिए क्या क्या कीजिएगा?
देखिए, चुनाव जीतने के बाद जो भी सिस्टम में आज बदलाव करने की आवश्यकता है, जिसके लिए हम लड़ रहे हैं, उसमें हर संभव बदलाव करने का हम प्रयास करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ब्लॉक स्तर से जो है कि भ्रष्टाचार ख़त्म करने की बात है, उसमें भी जो है कि चीज़ आपको सौ परसेंट तो नहीं, लेकिन आपको अस्सी परसेंट उसमें बदलाव नज़र आएगा।
हम्म। हम्म।
किसी चीज़ को बदलने के लिए सिस्टम को बदलना पड़ता है और सिस्टम बदलने का काम कौन करता है?
हम्म।
जनप्रतिनिधि करता है।
हम्म।
आज के दौर में क्या है कि पढ़ा लिखा इंसान ना हो, बाहुबली हो, दौलत वाला हो, ऐसे जनप्रतिनिधियों को जब तक पब्लिक जिताती रहेगी वो भ्रष्टाचार करता रहेगा।
हम्म। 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 हम्म।
सपोज that मैं बताऊं कि अगर आप आज पाँच लाख रुपया लगा कर election लड़ते हैं तो कल पच्चीस लाख वसूली आप करोगे, अगर दो करोड़ लगाते हो तो आप दस करोड़ करोगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस सिस्टम को बदलना है कि निस्वार्थ भाव से बिना पैसा खर्चा किए किसी भी पद के लिए जनप्रतिनिधि आता है, उसको आप चुनाव में जिताइए, ऑटोमेटिक आपके क्षेत्र का बदलाव होगा।
हम्म। हम्म।
अच्छा, ये अ, जो भी अ, नेता हैं, सभी नेता इस तरह के बातें बोलते हैं कि हम आएँगे तो बदलाव करेंगे, हम आएँगे तो सुधार करेंगे, हम आएँगे तो भ्रष्टाचार मि- अ, मिटाएँगे। अ, जब जीत जाते हैं तो आते हैं तो, तो खुद वो भ्रष्टाचार में लिप्त हो जाते हैं।
देखिए, मानसिकता उनकी होती है कि जिनकी शुरू से यही सिस्टम रही हो कि भ्रष्टाचार से कमाया हुआ दौलत से अगर उनकी पालन पोषण अगर हुई है तो भ्रष्टाचार करेंगे।
हम्म।
हम एक गरीब घर किसान के बेटे हैं और हम ज़मीन से जुड़े हुए इंसान हैं।
हम्म। हम्म।
हमने मिट्टी का खुशबू हमारे अंदर है, हम फसल का उत्पादन करते हैं, उसके बारे में भी हमको ज्ञात है कि कौन सा समय में कौन फसल लगाई जाती है।
हम्म। हम्म।
अगर हमारे माँ बाप, हमारे परिवार, हमारे रिलेटिव ने अगर हमको इस तरह से परवरिश करी है तो हम क्षेत्र की गरीब जनता के बारे में ज़रूर सोचेंगे कि उनके दुख दर्द में हरदम खड़ा रहने का काम करेंगे और ना कि हमने करोड़ों रुपया लगा के election हम थोड़ी ना लड़ रहे हैं कि हमको जो है कि बिजनेस के तौर पे हमने क्या कर्जा ले लिया, किसी से लेवी ले लिया, किसी से जो है कि डोनेशन ले लिया और कल के डेट में जो पैसा हमको जुगाई करके वापस बनाना है।
हम्म। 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 हम्म।
हम अपने सिस्टम से आ रहे हैं, अपना कमाया हुआ चीज़ लगा रहे हैं, तो पब्लिक से आशीर्वाद हमको मिल जाए वही काफ़ी है। हम ना दस रुपया फालतू लगाएंगे ना फालतू हमको आवश्यकता है।
हम्म। हम्म।
बस हमको ये चीज़ देखना है कि सिस्टम बदलना है। जब कल हम विधायक बन जाते हैं, जब हम पीसी के तौर पर एक रुपया नहीं लेंगे तो किसी का मजाल है कोई बीडीओ, सीओ और थाना प्रभारी आपसे कमीशन ले लेगा।
हम्म।
जब हम ही अपना पीसी जब मांगते हैं, हमारे दलाल बैठे होते हैं साथ में, कोई भी जनप्रतिनिधि का वो जाकर वसूली करता है और नैनीताल, गुवाहाटी और देहरादून और बाहर जो है कि अब नेपाल और टिहरी गढ़वाल घूमने जाता है, उसका आप देख लीजिए रुतबा।
हम्म। हम्म।
यहाँ हज़ारों जो है कि बच्चे कमाने बाहर जाते हैं, उनके पास एक समय नहीं है कि कहीं जाकर होटल में घुमाएं, कहीं देवी स्थान घुमाएं। लेकिन ऐसे जनप्रतिनिधि के जो है कि साथ रहने वाले शुभचिंतक कहिए या उनका दलाल कहिए, वो लोग आए दिन कहीं ना कहीं भ्रमण करते हैं। वो पैसा कहाँ से आता है? एक बार उन जनप्रतिनिधियों से पूछिए कि आपके साथ रहने वाले लोग आए दिन महीने में लाखों रुपया लेके घूमते हैं, वो पैसा कहाँ से आता है? इसी का कारण है कि हर दिन बांध टूटता है, हर दिन सड़क टूटता है और हर दिन ब्लॉक में अनेकों राजनीतिक पार्टी के दल्ले बैठे रहते हैं जो कमीशन खाते हैं।
अच्छा, bihar में जो है ज़्यादातर आरजेडी और बीजेपी चलता है। आप उस पार्टी से आ रहे हैं जिस पार्टी को इस क्षेत्र में कोई नहीं जानता। bihar में भी लगभग लगभग कुछ लोग जानते होंगे। तो ये कैसे आप चुनाव लड़ सकते हैं, कैसे लोगों के बीच में जाकर बताएंगे कि हम इस पार्टी से हैं, ये पार्टी मेरा अच्छा है? बीजेपी आरजेडी जो है इसको कैसे मतलब ये जो भी वोट बैंक है इसको कैसे तोड़िएगा?
अभी आप एक देख रहे हैं कि आपने कहा कि भाई ठीक है, जो पार्टी अभी यहाँ पर है, इसके पहले कांग्रेस भी तो थी।
हम्म।
बीजेपी जब लड़ी कितनी सीट थी उसके पास? दो सीट पर लड़ी ना, वो भी तो पहली बार जीती थी।
हम्म।
आज पूरे जो कि भारत में अनेकों स्टेटों में अपना सरकार बनाई हुई है।
हम्म।
आज पीके की बात आप करते हो, एक साल पहले पदयात्रा करके निकल रहे थे, आज चार उपचुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
2025 में पूरे विधानसभा लड़ने के काम करने का काम कर रहे हैं, वो भी तो कहीं ना कहीं बी टीम का काम कर रहे हैं। लेकिन हमारी पार्टी बी टीम का काम नहीं कर रही। हम सरजमीन से जुड़ के चलेंगे और हमारी पार्टी सर्वलोक हिताय समाज पार्टी राष्ट्रीय स्तर पर अपने दम पर क्षेत्र की bihar की जनता के लिए कदम से कदम मिलाकर उनके साथ खड़ा होकर लड़ने का काम करेगी।
हम्म।
ना हम झुकेंगे ना डिगेंगे, लड़ेंगे।
आगे चल के कहीं आप झुक जाइए, किसी से गठबंधन कर लीजिए।
पार्टी का जो दायित्व होगा वो पार्टी जाने, लेकिन मैं नौतन विधानसभा से आपको बता दे रहा हूँ, अगर मेरी पार्टी जिस दिन अगर मेरे बताए हुए रास्ते पर या फिर गाइडलाइंस अगर अलग जाती है तो मुझे इंडिविजुअल जाना पड़े, मैं जाऊंगा, लेकिन पार्टी के दायित्व के हिसाब से नहीं चलूँगा, ये मेरा प्रतिज्ञा है।
हम्म। हम्म। अच्छा, नौतन बैरिया विधानसभा के जितने भी लोग हैं आप पे विश्वास क्यों करें, क्यों आपको वोट दें, किस लिए दें?
देखिए, मैं तो ये नहीं कह रहा हूँ कि मुझ पर क्यों विश्वास करें।
हम्म।
अब तक अगर आपने किसी भी संदर्भ में, चाहे वो दबाव के माध्यम से आपने मतदान किया हो, या फिर अपने सोच-बूझ से मतदान किया हो, या पैसे के बदौलत मतदान किया हो, या दारू के बदौलत मतदान किया हो, या किसी के बहकाव में आके साड़ी, ब्लाउज और साया या फिर जो है कि कंबल के बदौलत आपने मतदान किया हो, एक बार शिक्षा के नाम पर, एक बार अपने बच्चों के नाम पर कम से कम देखिए तो कि आप ही के वर्ग का, आप ही के बीच एक गरीब तबका का नौजवान आपके बीच आया हुआ है, इसको देखकर तो कम से कम मतदान करने का हामी तो भरिए एक बार, एक बार तो बदलाव के लिए करिए।
हम्म। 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 हम्म।
अगर पाँच साल में मैंने बदलाव नहीं किया तो मुझे धक्का मार दीजिएगा आप, दूसरे बार चुनाव मत करिएगा। कम से कम इस सिस्टम से तो आपको निजात दिलाने का जो मैं काम करने के लिए आपके बीच में आ रहा हूँ।
हम्म।
मैं आपको बता दूं कि महीने का मैं पचास हज़ार एक लाख कमा रहा हूँ अपने घर में, तो आप बताइए कि मैं क्यों आपके बीच आ रहा हूँ। कहीं ना कहीं यहाँ के क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों की बेरुखी और सौतेला व्यवहार को देखते हुए मैं क्षेत्र में आना चाहता हूँ कि इन लोगों ने कभी भी किसी राजनीतिक पार्टी ने, चाहे बीजेपी, जेडीयू, आरजेडी, सिर्फ वंशवाद का काम किया है। आप उठा के देख लीजिए इतिहास, यहाँ पर एक ही परिवार के सब लोग सांसद, विधायक, जिला पार्षद, चेयरमैन सब बनना चाहते हैं, कोई एमएलसी बनना चाहता है।
हम्म।
हम नहीं कह रहे हैं कि हमारे जैसे, हमारे जैसे किसी भी वर्ग के बच्चे को, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, ईसाई हो, कोई भी हो, या फिर मलाह या कोई भी ए टू जेड जाति से अगर कोई नौजवान आता है, उसको सपोर्ट करने की ज़रूरत है विभिन्न क्षेत्र में, तब जाके बदलाव होगा।
हम्म। चलिए, नौतन बैरिया विधानसभा के जितने भी लोग हैं इनको थोड़ा सा एक बार मौका दिया जाए और इनको सपोर्ट किया जाए पाँच साल के लिए। अगर पाँच साल में अच्छा काम नहीं करते हैं तो फिर इनको बदला जाएगा।